हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का Crazy GkTrick के Daily Current Affairs की सीरीज में स्वागत है। तो आज के सेशन में हम 16 अक्टूबर के सभी Current Affairs को एक एक करके यहां पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। सेशन में एंड तक बने रहिएगा, पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आराम से एक एक फैक्ट को, एक एक क्वेश्चन को ध्यान से एंड तक सुनिए, इंपॉर्टेंट सेशन है। सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, अक्टूबर 2024 में किसे Indian Coast Guard के 26वें महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया? तो Indian Coast Guard के हाल ही में 26वें महानिदेशक या प्रमुख नियुक्त किए गए परमेश शिवमणि। आंसर सी हो जाएगा। Indian Coast Guard के बारे में आपने सुना होगा, जो हमारा आ, जो कोस्टल एरिया है, जो हमारी समुद्री सीमाएं हैं दक्षिण भारत में, उस क्षेत्र को प्रोटेक्ट करने के लिए काम करता है Indian Coast Guard. हाल ही में इसके 26वें महानिदेशक को नियुक्त किए गए परमेश शिवमणि। यहां पर आप इमेज देख सकते हैं परमेश शिवमणि की। इनके पहले अभी तक Indian Coast Guard के डायरेक्टर जनरल के पद पर राकेश पाल थे, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि अगस्त 2024 में इनका पद पर रहते हुए निधन हो गया था। इसके बाद अब 26वें डायरेक्टर जनरल बनाए गए हैं परमेश शिवमणि, ठीक है, Indian Coast Guard के। डन हो जाता है। यहां पर याद रखिएगा कि परमेश शिवमणि को एक्सीलेंट सर्विस के लिए 2014 में तट रक्षक मेडल और 2019 में प्रेसिडेंट कोस्ट गार्ड मेडल से भी सम्मानित किया जा चुका है। तो 26वें महानिदेशक director general Indian coast guard के कौन बने? परमेश्वर आ, परमेश शिवमणि। ओके, तो याद रखिएगा यहां पर Indian Coast Guard के बारे में मैंने आपको यह तो बता दिया कि इसका काम क्या है। इसकी स्थापना 1 फरवरी 1977 में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में देखने को मिलता है, ठीक है, Indian coast guard. Second question पर आइए, हाल ही में किस राज्य सरकार ने दमन गंगा वैतरणा गोदावरी नदी जोड़ो परियोजना और दमन गंगा एक दारे गोदावरी नदी जोड़ो परियोजना को मंजूरी प्रदान की? तो देखिए, आपको एक ट्रिक बताता हूं, यहां पर एक छोटी सी चीज बताता हूं जिससे आपको याद रहेगा। गोदावरी नदी का उद्गम कहां से होता है? Maharashtra से। तो ये जो नदी जोड़ो परियोजनाएं हैं दोनों Maharashtra राज्य की परियोजना है। दो अलग अलग परियोजना है, एक है दमन गंगा वैतरणा गोदावरी नदी जोड़ो परियोजना और दूसरी है दमन गंगा एक दारे गोदावरी नदी जोड़ो परियोजना। दोनों को ही हाल ही में Maharashtra सरकार ने मंजूरी प्रदान की है और दोनों ही नदी जोड़ो परियोजना की टोटल कॉस्ट आएगी 15,710 करोड़ रुपए, जो कि राज्य सरकार के द्वारा दोनों ही योजनाओं के लिए हाल ही में आवंटित किए गए। तो आंसर हो जाता है, आंसर हमारा Maharashtra, ठीक है। तो टोटल कॉस्ट कितनी आई है? 15,710 करोड़ रुपए, है ना।
देखिए प्रोजेक्ट का उद्देश्य क्या है, तो एक तो सूखे क्षेत्र में पानी की कमी को दूर करना और इसके अलावा इरिगेशन सिस्टम डेवलप करना, सिंचाई प्रणाली को डेवलप करना, इन दोनों ही नदी जोड़ो परियोजना का मुख्य उद्देश्य है। टोटल कॉस्ट 15,710 करोड़ रुपए आएगी जो कि राज्य सरकार ने आवंटित किए हैं। लेकिन अगर हम पर्टिकुलर एक एक योजना की बात करें तो दमन गंगा वेतरणा गोदावरी नदी जोड़ो परियोजना, इसके लिए राज्य सरकार के द्वारा प्रदान किए गए तेरह हजार चार सौ सत्तानवे करोड़ रुपए। ठीक है, इस प्रोजेक्ट के माध्यम से ऑलमोस्ट तैतीस हजार एक, तैतीस हजार एक सौ दस हेक्टेयर भूमि पर सिंचाई की जाएगी और इसके अलावा ऑलमोस्ट एक सौ इकसठ मिलियन लीटर पर डे पानी से, आ, मिलने वाला है पीने के लिए, सिंचाई के लिए। ठीक है, इसके अलावा दमन गंगा एक दारे गोदावरी नदी जोड़ो परियोजना की बात करें तो इसके लिए राज्य सरकार के द्वारा बाईस सौ तेरह करोड़ रुपए प्रदान किए गए। तो इसका भी उद्देश्य कि भाई सिंचाई व्यवस्था की जा सके। इस योजना के माध्यम से बारह हजार नौ सौ अंठानवे हेक्टेयर भूमि पर सिंचाई की जा पाएगी। तो दोनों ही परियोजना गोदावरी नदी और उसकी सहायक नदियों पर हैं। किस राज्य में हाल ही में इनके लिए मंजूरी दी गई है? तो Maharashtra राज्य सरकार ने दोनों योजना के लिए हाल ही में मंजूरी प्रदान की। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले आप सभी को आज का Offer of the Day बता देता हूं। तो आप सभी के लिए देखिए कंप्लीट जीएस जीके आपको अवेलेबल है, जहां पर ebook कलेक्शन है, जहां पर आपको जीके जीएस के सभी सब्जेक्ट अवेलेबल होते हैं। English और हिंदी दोनों की ही लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप वहां पर जाकर इसे इजीली ज्वाइन कर सकते हैं। अवेल कर लीजिए। English और हिंदी मीडियम वाले अलग-अलग देख के आप लिंक पर क्लिक कीजिएगा और अवेल कीजिएगा ध्यान से देखकर। ठीक है, तो दोनों की ही लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जीएस के सारे सब्जेक्ट की ebook आपको यहां पर अवेलेबल हो जाती है। कोई भी आपकी क्वेरी है, आपका डाउट है, तो नीचे आपको एक हेल्पलाइन नंबर दिया गया है, उस पर आप कॉल कर लीजिए, व्हाट्सअप कर दीजिए, आपकी क्वेरी वहां पर रिजॉल्व हो जाएगी। ठीक है, पांचवें राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2023 में बेस्ट स्टेट की कैटेगरी में किस राज्य को पहला पुरस्कार मिला है? तो पांचवें राष्ट्रीय जल अवार्ड की हाल ही में 2023 के लिए हाल ही में घोषणा की गई है। देखिए, जल संरक्षण के लिए किस राज्य ने, किस जिले ने, किस पंचायत ने कितना अच्छा काम किया है, उसके आधार पर अलग-अलग कैटेगरी है। ओके, तो यहां पर पांचवें राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2023 में बेस्ट स्टेट कैटेगरी का जो अवार्ड है वो दिया गया ओडिशा राज्य को। किसको दिया गया? ओडिशा राज्य को। देखिए सारी कैटेगरी मैं आपको बता दूंगा, पहला स्टेट आप याद रख लेना, आपका काम हो जाएगा। ठीक है, मेन मेन कैटेगरी बताऊंगा मैं आपको। अक्टूबर 2024 में यूनियन मिनिस्टर ऑफ जल शक्ति श्री सी आर पाटिल ने पांचवें National Water Award 2023 के लिए घोषित किए हैं, जो कि देखिए नौ कैटेगरी में 38 विनर्स को दिए गए। बेस्ट स्टेट की बात करें तो पहले नंबर पर आ जाता है ओडिशा, सेकंड पर है यूपी और थर्ड पर संयुक्त रूप से रखा गया गुजरात और पौंडीचेरी को। ठीक है, इसके बाद बेस्ट जिले की बात करें, डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो अलग अलग जोन के हिसाब से, जैसे साउथ जोन में विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश का है, तो अलग अलग जोन को यहां पर मैंने मेंशन किया है। पीडीएफ में आप एक बार इनको देख लीजिएगा। जोन बहुत ही रेयर होगा कि आपको एग्जाम में पूछे जाएं, डिस्ट्रिक्ट पूछे जाए, आपसे स्टेट पूछा जाएगा, तो स्टेट मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा बेस्ट अर्बन लोकल बॉडी की बात करें, स्थानीय निकाय की बात करें, तो पहला पुरस्कार दिया गया गुजरात के सूरत को, सेकंड ओडिशा का पुरी और थर्ड Maharashtra का पुणे। बेस्ट पंचायत में केरल के तिरुवनंतपुरम में पुल्लामपारा एक पंचायत है, इसको बेस्ट पंचायत का अवार्ड दिया गया। ठीक है, सेकंड छोड़ दो क्योंकि इतना लोकल बॉडीज में आपको जाकर क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे, पर पीडीएफ ले लेना तो आपको एक बार आप नजर डाल लीजिएगा इस पर। इसके बाद बेस्ट सिविल सोसाइटी की बात करें जिन्होंने जल संरक्षण के लिए काम किया, तो बीआईएफ डेवलपमेंट रिसर्च फाउंडेशन जो कि पुणे का एक फाउंडेशन है, इसको प्रथम पुरस्कार दिया गया। ठीक है, ये National Water Award है 2023 के लिए हाल ही में घोषित किए गए पांचवें, क्योंकि शुरुआत की गई थी 2018 में। ठीक है ना, जल संरक्षण और प्रबंधन में जिसने भी बेस्ट वर्क किया है, एक्सीलेंट वर्क किया है, उन्हें प्रोत्साहित करने के लिए ये अवार्ड दिए जाते हैं। बेस्ट स्टेट की कैटेगरी का अवार्ड हमसे पूछा गया था तो वो कौन सा है? ओडिशा। नई दिल्ली में आयोजित वर्ल्ड टेलीकम्युनिकेशन स्टैंडर्डाइजेशन असेंबली 2024 का इनॉग्रेशन किसने किया? तो world telecommunication standardisation assembly conference है 2024, इसका आयोजन किया गया है नई दिल्ली में, जिसका इनॉग्रेशन किया गया भारत के पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा। आयोजन कहां हुआ जानते इस असेंबली या कॉन्फ्रेंस का? नई दिल्ली में। ठीक है, 15 अक्टूबर को यह शुरू हुआ है और 24 अक्टूबर 2024 तक यह आयोजित किया जाएगा नई दिल्ली तक, नई दिल्ली में। ठीक है, देखिए इस इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में वर्ल्ड के जो अंतरराष्ट्रीय, पहली चीज तो ये कि जो इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन है उसके द्वारा इसका आयोजन किया जा रहा है। पूरे वर्ल्ड के 190 देशों के जो डेलीगेशन है वो कहीं ना कहीं डायरेक्ट इनडायरेक्ट पार्टिसिपेट कर रहे हैं इस असेंबली या कॉन्फ्रेंस में।
वर्ल्ड टेलीकम्युनिकेशन स्टैंडर्डाइजेशन असेंबली 2024, आयोजन कहां? नई दिल्ली। इनॉग्रेशन किसने किया? भारत के पीएम नरेंद्र मोदी ने। उद्देश्य क्या है? तो टेलीकम्युनिकेशन क्षेत्र में, ठीक है ना, जो नई नई टेक्नोलॉजी से उन पर विचार करना। इसके अलावा six G, artificial intelligence, big data, internet of things और साइबर सिक्योरिटी, ये अलग अलग मुद्दे हैं जिन पर यहां पर चर्चा की जाने वाली है। ठीक है, पूरा टेलीकम्युनिकेशन से रिलेटेड, तो याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। आयोजन कहां पर? नई दिल्ली। ठीक है, चार साल में एक बार आयोजित किया जाता है। वर्ष 2000 में इसकी शुरुआत की गई थी और इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन इसका आयोजन करवाती है। ठीक है, निम्न में से किस महिला धावक ने सबसे तेज मैराथन दौड़ का रिकॉर्ड बनाया है? तो सबसे तेज मैराथन दौड़ का रिकॉर्ड अपने नाम किया है महिला धावक Ruth Chepngetich. पता है कहां से बिलोंग करती है ये? केन्या से। केन्या की महिला धावक के दौड़ में, ठीक है ना, सबसे तेज मैराथन धावक का दौड़ का रिकॉर्ड इन्होंने अपने नाम किया, Ruth Chepngetich. ठीक है, आपको एक केल्विन किप्टन के बारे में पता होना चाहिए, वो भी केन्या के थे, वो भी मैराथन रिकॉर्ड होल्डर थे, वर्ल्ड रिकॉर्ड था मैराथन में उनका। लेकिन केल्विन किप्टन का फरवरी 2024 में एक एक्सीडेंट में डेथ हो गई थी, 24 साल के थे सिर्फ, ये भी केन्या के थे। और अभी जो मैराथन रनर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है महिला ने, वो Ruth Chepngetich, ये भी केन्या से ही बिलोंग करती है। इन्होंने देखिए शिकागो मैराथन को 2 घंटे 9 मिनट और 56 सेकंड में पूरा करके ये वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम किया है। आज तक का वर्ल्ड रिकॉर्ड है केन्या की महिला धावक कौन? Ruth Chepngetich. ठीक है, Maharashtra राज्य सरकार ने Maharashtra राज्य कौशल यूनिवर्सिटी का नाम बदलकर आ, क्या किए जाने को मंजूरी प्रदान की? तो Maharashtra स्टेट स्किल यूनिवर्सिटी, इसका नाम Maharashtra सरकार ने घोषणा की है कि लेट रतन टाटा जी के नाम पर रखा जाएगा। तो Padma Vibhushan Ratan Tata Maharashtra state skill university अब इसका नाम हो जाएगा। आंसर हो जाएगा आंसर सी। ठीक है, तो Maharashtra गवर्नमेंट ने आ, जो पद्म विभूषण रतन टाटा जी हैं, आपको पता है अभी इनका निधन हो गया था, ठीक है ना, काफी एजेड थे तो निधन हो गया इनका। तो Maharashtra गवर्नमेंट ने घोषणा की है कि Maharashtra स्टेट स्किल यूनिवर्सिटी जो है Maharashtra में, ठीक है ना, उसका नाम अब रतन टाटा जी के नाम पर रखा जाएगा, Padma Vibhushan Ratan Tata Maharashtra state skill university. Done. देखिए इस यूनिवर्सिटी की बात करें तो इसमें जो स्टूडेंट है ना, उनको अलग अलग एम्प्लॉयमेंट के लिए स्किल डेवलपमेंट कोर्स कराए जाते हैं।
ठीक है, नॉर्मली 2017 में इसकी स्थापना की गई थी Maharashtra राज्य कौशल विकास सोसाइटी अधिनियम 2015 के तहत, लेकिन यूनिवर्सिटी कब बनी थी? 2017 में। ठीक है, इंजीनियरिंग, आईटी, अलग अलग सेक्टरों के लिए स्किल डेवलपमेंट कोर्स, मैनेजमेंट वगैरह यहां पर करवाए जाते हैं। तो Maharashtra की इस स्किल यूनिवर्सिटी का नाम रतन टाटा के नाम पर करने को Maharashtra सरकार ने हाल ही में मंजूरी प्रदान की है। 15 अक्टूबर को Maharashtra और झारखंड विधानसभा चुनाव 2024 की घोषणा की गई। Maharashtra और झारखंड राज्य में कितनी विधानसभा सीट्स हैं? तो आपको पता है जो नेशनल इलेक्शन कमीशन है उसने घोषणा की है Maharashtra और झारखंड के विधानसभा इलेक्शन की। National election commission Indian constitution के आर्टिकल 324 में एक संवैधानिक संस्था है। इसने घोषणा की है कि Maharashtra और झारखंड के चुनावों की जो डेट है वो डिक्लेयर की है। आपको पता होना चाहिए कि Maharashtra में दो सौ अट्ठासी, टू एटी एट विधानसभा की सीटें हैं और झारखंड में 81 विधानसभा की सीटें हैं। तो आंसर डी यहां पर सही हो जाएगा। ठीक है, 15 अक्टूबर को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने Maharashtra और झारखंड असेंबली इलेक्शन 2024 और 15 राज्यों में 417 अलग-अलग असेंबली जो सीट्स थी विधानसभा की, उस पर उपचुनाव की तारीख की घोषणा की है। यह तो भारत के अलग-अलग स्टेट में सिंगल सिंगल दो दो सीटें हैं कहीं पर, ठीक है, लेकिन ऑल ओवर जिस राज्य में अभी एंड में, इस साल के एंड में विधानसभा चुनाव होने हैं वो है Maharashtra और झारखंड। ठीक है, Maharashtra में जो इलेक्शन होंगे उसकी बात करें तो एक ही फेज में Maharashtra का इलेक्शन निपटाया जाएगा। 20 नवंबर को वोटिंग है और 23 नवंबर को रिजल्ट आएगा। इसके अलावा झारखंड की बात करें तो झारखंड में देखिए दो फेज में इलेक्शन होंगे, 13 और 20 नवंबर, और 23 नवंबर को दोनों का साथ में रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा। Maharashtra में 288 विधानसभा की सीटें, कितनी? 288। और झारखंड की बात करें तो यहां पर विधानसभा की सीटें देखने को मिलती है 81। लास्ट 2019 में जब इलेक्शन हुए थे ना, तब 288 सीटों में से Maharashtra में सबसे ज्यादा बीजेपी ने अपने नाम की थी 105। फिर सेकंड नंबर पर शिवसेना 56, राकांपा 54 और कांग्रेस 44। तो ये एक 2019 का डेटा है। सबसे बड़ी पार्टी थी बीजेपी। अभी बीजेपी के समर्थन से एकनाथ शिंदे Maharashtra में सीएम है। और यहां पर हम झारखंड की बात करें तो झारखंड में 2019 में सबसे बड़ी पार्टी थी जे एम जे एम एम, झारखंड मुक्ति मोर्चा। ठीक है, आ इक्यासी में से 30 सीटें इसने अपने नाम की थी और गठबंधन के साथ अपनी गवर्नमेंट ये चला रहे हैं। आ, तो आपको ये भी याद रखना चाहिए झारखंड में सबसे बड़ी पार्टी कौन? झारखंड मुक्ति मोर्चा। ये 2019 का डेटा है। अब जो नया चुनाव होगा अब वो उसमें देखेंगे हम कि भाई आ, किसकी सरकार बनती है।
2019 में देखिए दो सौ अट्ठासी सीटें हैं Maharashtra में तो 145 पर बहुमत है, और 81 है झारखंड में तो 41 सीटों पर बहुमत है। ठीक है, तो दोनों की सीटें से हमारा क्वेश्चन था कि सीट कितनी है विधानसभा की, तो Maharashtra में 288 और झारखंड में 81। ISRO के किस मिशन के लिए इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉटिकल फेडरेशन ने ISRO को World Space Award से सम्मानित किया है? तो इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉटिकल फेडरेशन ने World Space Award दिया है ISRO को उसके Chandrayaan-3 मिशन के लिए। Chandrayaan-3 चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक लैंडिंग करने वाला भारत विश्व का पहला देश बना था। तो Chandrayaan-3 मिशन के लिए ISRO को इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉटिकल जो फेडरेशन है, ठीक है, उसने World Space Award से हाल ही में सम्मानित किया है। भारत के जो ISRO के चेयरमैन है एस सोमनाथ, इन्होंने ये अवार्ड रिसीव किया Chandrayaan-3 के लिए। Chandrayaan-3 आपको पता है 14 जुलाई 2023 को छोड़ा गया था। आ, जो लॉन्च व्हीकल है वो L V M three M four है ना, launch vehicle M three M four तेईस अगस्त 2023 को ये चंद्रमा पर पहुंचा था, साउथ पोल पर। ठीक है, साउथ पोल पर सफलतापूर्वक लैंडिंग कराने वाला भारत विश्व का पहला देश बना था। ठीक है, आगे आइए। नई दिल्ली में आयोजित ISSF World Cup 2024 में महिलाओं की किस कैटेगरी में भारतीय निशानेबाज Sonam Uttam Maskar ने रजत पदक जीता है? तो यह है women's 10 metre air rifle. Answer D यहां पर सही हो जाएगा। आपको पता होना चाहिए कि इंडियन शूटर Sonam Uttam Maskar ने दिल्ली में आयोजित ISSF World Cup 2024 में महिलाओं की 10 मीटर एयर राइफल इवेंट में सिल्वर मेडल अपने नाम किया है। ठीक है, आ, आ, आप यहां पर स्वर्ण और जो गोल्ड और ब्रॉन्ज है वो आप, सॉरी गोल्ड और जो ब्रॉन्ज है वो छोड़ सकते हो, इंडियन का आप याद रखो। इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन 1907 में इसने इस चैंपियनशिप की शुरुआत की थी। 1907, sorry international shooting sports federation इन खेलों का आयोजन करवाता है, ठीक है ना, शूटिंग खेलों का आयोजन कराता है, जिसकी स्थापना 1907 में की गई थी। ओके, जर्मनी के म्यूनिक में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलता है। ठीक है, आ, एकदम से सडनली लाइट चली गई थी तो मुझे लगा आ, पैनल ऑफ ना हो जाए, इसलिए थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट हुआ था। चलिए इसको नोट कीजिएगा, इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन, ठीक है, इसकी स्थापना कब की गई थी? 1907 में, और जर्मनी में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलता है। डन हो जाता है, ठीक है। आगे आइए, लास्ट क्वेश्चन।
World Food Day, विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? ठीक है, तो World Food Day की बात करें तो यह मनाया जाता है हर साल 16 अक्टूबर को। कब मनाया जाता है? 16 अक्टूबर। ठीक है, विश्व खाद्य दिवस। देखिए 16 अक्टूबर को World Food Day के रूप में पूरे वर्ल्ड में ऑब्जर्व किया जाता है। ये क्वेश्चन एग्जाम में भी काफी बार पूछा गया है, आपको याद रखना चाहिए। क्यों मनाया जाता है? पहले तो ये देखो, पूरे वर्ल्ड में भूखमरी को समाप्त करना, कुपोषण की स्थिति के प्रति लोगों को अवेयर करना, फूड सिक्योरिटी को लेकर लोगों को अवेयर करना और पोषण संबंधी अवेयरनेस फैलाना World Food Day का मुख्य उद्देश्य है। ठीक है, तो सबसे पहली बार 1981 में इसे ऑब्जर्व किया गया था, मनाया गया था World Food Day के रूप में। तब से लेकर हर साल 16 अक्टूबर को World Food Day मनाया जाता है। थीम की बात करें तो 2024 में right to food for a better life and a better future World Food Day की थीम है। और 2023 में water is life, water is food, leave no one behind World Food Day की थीम थी। तो दोनों साल की यहां पर मैंने आपको बता दी, 2023 और 2024 दोनों को याद रखिएगा। डे कब ऑब्जर्व किया जाता है? World Food Day, विश्व खाद्य दिवस, तो यह मनाया जाता है 16 अक्टूबर को। ठीक है, डन, आंसर ले लिया हमने, तो हमारा आंसर हो जाता है यहां पर 16 अक्टूबर। ठीक है, तो आज के सेशन में हमने सारे करंट अफेयर डिटेल में समझ लिए। अब हम आ जाते हैं लास्ट डे के करंट अफेयर के रिवीजन पर। ठीक है, ध्यान से सारे क्वेश्चन सुनिएगा। चिकित्सा सेवा नौसेना का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया? तो यह नियुक्त किया गया है कविता सहाय को। सेकेंड, निम्न में से कौन सी कंपनी को भारत की फोर्टीन्थ महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया? तो यह है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। वर्ष 2024 में इकोनॉमी का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? तो यह दिया गया है डेरॉन एस्मोग्लू, साइमन जॉनसन और जेम्स रॉबिन्सन। आंसर हो जाएगा आंसर बी। ठीक है, हाल ही में किस राज्य या यूनियन टेरिटरी में कुल्लू दशहरा फेस्टिवल 2024 की शुरुआत की गई? तो हिमाचल प्रदेश राज्य में। एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप के महिला युगल इवेंट में पदक जीतने वाली भारत की पहली टेनिस टेबल टेनिस जोड़ी कौन सी? तो आहिका मुखर्जी और Sutirtha Mukherjee. ISSF junior world cup 2025 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो यह किया जाने वाला है इंडिया में। अक्टूबर 2024 में कितने साल बाद जम्मू कश्मीर से राष्ट्रपति शासन हटाया गया? तो छह साल के बाद जम्मू कश्मीर से राष्ट्रपति शासन को हटाया गया।
अक्टूबर 2024 में किसके द्वारा e migrate V two point zero web portal और मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया गया? तो इसे लॉन्च किया है एस जयशंकर ने। हाल ही में चर्चा में रहा terminal high altitude area defence system, जिसे थाड डिफेंस सिस्टम कहा जाता है, किस देश से संबंधित है? तो यह अमेरिका का है। और last question, Indian Railway Finance Corporation के अध्यक्ष और एमडी कौन नियुक्त किए गए? तो मनोज कुमार दुबे। ये सारे करंट अफेयर लास्ट सेशन में हमने डिटेल में समझे थे। अब आपको क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर बता देता हूं लास्ट सेशन के। लोधी वंश का संस्थापक कौन था? पहला क्वेश्चन था, तो बहलोल लोधी, लोधी वंश का संस्थापक था इतिहास में। भारत के वर्तमान में गेंदबाजी कोच कौन? तो मॉर्ने मॉर्केल गेंदबाजी कोच हैं। और संविधान के किस आर्टिकल में वित्त आयोग का उल्लेख है? तो आर्टिकल 280, 280। ठीक है, अब कल के क्वेश्चन ऑफ द डे के आंसर मिल गए। अब आज के क्वेश्चन ऑफ द डे देख लीजिए, कमेंट में आंसर कीजिएगा। 2023 में साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? छोटा नागपुर का पठार किस राज्य में स्थित है? और अंबुबाची मेला कहां आयोजित किया जाता है? यहां पर ध्यान रखिएगा 2023 में साहित्य का नोबेल पूछा गया है, है ना, लास्ट ईयर का। तो कमेंट कीजिए, सेशन पसंद आया हो तो सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कल फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के करंट अफेयर में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।